पहला नमबर तो, फाइब मैच कर गया, ओ मैगाड, दूसरा नमबर टू, ओ ग्रेट, दूसरा नमबर पर मैच कर गया, आज अगर जॉनी करोड़ोपती बन जाएगा, तो कल कृष्मस धूम दॉम से मनाएगा, स्टेला, ठीक, साथ बजे घर आ जाना, थॉमस भी आ रहा है, जॉनी तो रहेंगे ही, आज क्रिस्मस इव पर, टीवी पर बहुत अच्छा मैसेज आने वाला है, सब मिल कर सुनेंगे, रभु इशू, हम सब को आशिष देखा, रभु इशू की शरन में जाने से, जीवन को ल क्षे मिल जाता है, अर्या मज़ा गया, अर्या साथ टिक्टो के नंबर अगर मैस दीओ, क्या हुआ, आट वे टिकर के नंबर तो मैस हो गया है, इसके छे नंबरों बहुत पांच नंबर मैस हो गया है, अब छटा नंबर भी मैस हो जाएगा, तो मैं छुटी करते ये प्रभू, मुझे पैसा नहीं चाहिए, मुझे तो बस सुक्षान्ती चाहिए पैसे से क्या कुछ नहीं होता नहीं लगी, नहीं लगी, नहीं लगी यहून है पागी यहँ लगी यह वक्त तुमने फिर टिकेट करे दे लॉत्ट, क्या न एचलिए तुम्हें पता है, लॉत्री जुआ है गैम्लिंग है, और गैम्लिंग इस इसलिए यह यह पाप है। यह पाप सिर्फ एक numbers इंबर से अच्छाएं में बदलते रहेगा, darling! क्या मतलब? उमतलब यह कि छे numbers 5 numbers match. 5 numbers match? अगर चटा number match हो गयाता ना? तो आज हमारे पास 2 crores BRT, 2 crore rupees. अगर 2 crore हमारे पास होते ना, तो तुम कभी ने कहते जान लेंगे जा सिर्ट, चुके बदल छुपते हो थे हमारे दिन, तुम कभी नहीं सुद्रोगे, मैंने तुम को कितना टाइम समझाया, कि जीसिस ने हमको जितना दिया, काफी है, हमको बिना अशीश के पैसे नहीं चाहिए, और अगर तुम्हें प्रभू है, उसमें विश्वास रखो, अरे मैं भी उसे मानता हूं यार, पाप करने वाले प्रभू को नहीं मान सकते, तुम्हारे लिए अच्छा है, कि लोटरी की टिक्टो में पैसे बरबाद करने की बजाए, किसे गरीब को दान दे दो, उससे प्रभू तुम्हें लोटरी लगी, सुख हाजिर, इंस्तंट प्लेजर, ए प्रभू, ईशू और बाइबल को मानने वाला इंसान ऐसा सोच सकता है, तुम मानते क्यों नहीं कि लालच पाप है, एक गिलास पानी मिलेगा, ये पाप और सच्छाय की चक्रबाद तुम्हें पड़ी रहे ना, मैं जल्दी में हूँ, मैं जा रहा हूँ, ओके? अरिया पाप रहे, सत्या ना, से छोटे से घर में यही होता है, कभी मैं समान पर करता हूँ, समान मुझ पर करता है, अरे लोटरी लगेगी न, तो बड़ा सा घर ले लूँगा, जा मैं वाइफ को ढूंड़ू, वाइफ मुझ बहुत अच्छा लगता है, नहीं मुझे बटर स्कॉच वाला चाहिए, तुम्हारे पसंद के केक में ला दूखा, ओके? ये क्या है? ये क्या है? ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, बाई! अबरे अपरी अप्री बड़ोच लाएगा, अबरे तो गोगो, सावरो ले की न जो आने का ने, बुले का, स्कॉटर बदल, साइकल बदल, ये नोखरी बदल, ये नोखरी बदल, क्या करो मैं? Boss, मैं आगे है, Boss. Johnny, अब आज पर लेठो गए? Boss, मेरा स्कॉटर खराब हो गयता, मैं किसी कि साइकल ने करा रहा हुँ हुँग? Nonsense, you are a nonsense guy. बातें बनाने से और ड्रीम्स देखने से लाइफ नहीं चलता. अब वल आने के लिए मेहनत करनी पड़ती है. इमानदारी से काम करना पड़ता है. इमानदारी से काम करोगे, तो परमेशो भी तुम से खुश होगा. इमानदारी से काम करो तो तुम्हें खुद बखुद पैसे लेने का हक होगा. तुम अपने आप पर गर्म महसूस करोगे. और तुम्हारी मुचें उंची हो जाएगे. मुच्छड अपनी मुच्छों पर बहुत घमंड है. बेवकूफ, बगार मुच्छों के ताउं देता है. काम में दिल नहीं लगता. लेकिन नाटक बाजी में दिमाः खूब चलता है. अचे. अचेट आउट? येस. जा कर. जा कर अपना काम सभालो. मैं मैं मार्केट जा रहा हूँ. और सब का खाल रखना है. करना। वा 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 what a nice man. Very nice man. अरे परमेशवखर करे ऑजसा पियरा बॉस हर द को मिले. मैं अचेवा उनो, बहुत प्यार किया. मैं उनों बढ़ partial productanes वाजना मुझ उसे कहा के तूम我在 मिनसे कहा के तूम अवग घठे के महंती इंसा है. हमको तुमारे उपर प्रॉड फीलोता जी ओडी उनको भी है और पता है अनोने मुझे एड्वाइस भी दिया ओ दसो जी बहुत से कहा के दो चीज़ जिंदगी में कभी बदलना नहीं बुशाट और पैंटे पने या स्कूटर और ये नौकरी जॉनी भाई, आप तो ग्रेट हो थेंक्यू बेर मेंच आपने मुझे बता जिया कन्फर्म हो गया इज तो पता ही दी था थेंक्यू ओ पाई साब, इस बार किसमस में पार्टी नहीं दिती तो बहुत बुरा होगा अरे पार्टी मिलेगी, पार्टी मिलेगी एक बार मेरी लोट्री लग जाने तो हाहा इनने से एक तो लगेगी फिर मेरी किसमत जिगेगी अरे लगेगी कि आए, पर शालती कि पहीं गहए ऐफ्मून स्केर्ट ए कि क 눌러ा थे दोल्थे मुझे हम अप्रिटो मांगी क्यों आंके कर रख भी जब कादें हम सेiroफ ₹ खशक way जब कर मेंदे हं उरल swing जाय को शाम तक रूर जागी हम यहां देखो हमें क्रिस्मिस के लिए सों के के अड़र बने और पंदेन अना हजार पे ड्वान्स भी दिया है पर फाओ केक बनेंगे कैसे? ओ जी वल्ले वल्ले वो 75 केक तो अपने पास पहले से तो यार है अच्छा ठीक है जॉनी तुम है न अवन पर बैठना और टेंपरिचर कंट्रोल करना तुम दोनों चलो मैदा अशक्र निखालतें यारी कच्छा है जी वल्ले वल्ले, वल्ले ओक्छा है ठीक है तुम जबदोगा सर बने काम कर रहा हूँ तुम फिर लेता है आम स्री सर्ब मेन स्कुटर फराभ होगा स्कुटर बथलो या ना ओखरी बथलो लेकिन बॉस ाइस से बने बने यह प्रेजिए जाना जी को मिछ किरो जी बगाजा के ना कार तूगा कः अए ओ पाई सात्य घटा जाग जागाई क्या लगता अरे माइग ये क्या होगा ओपो जॉनी तुमने सारे केक जला दिया अगर हम कस्किमर को क्या जवाब देंगे ऐसा कभी नहीं हुआ अलो अलो अब भुझा अलो अब भाण रेक्षेगा तो क्या होगा अले फार इस गलगींशर ओ जो लिए तुम सब ना देखना का बंद करेगा पूरा सत्या नास का दिया है अटा पीजा हड़ा है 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 इसमस्केब पर सौके का ओडर था हम क्या करोंगे इस दुवा दॉब रहा है कहाचा यह जो जिए जानी इस सारे के तुमने जराए है एक तेनाश हो किया, you are simply disgusting a man good for nothing, जाओ जाओ जाओ, get out, get out from here. आज़ से तमारी छुक्री, तुम लोग मिरा मुग कहा देख रहो, जा प्रम्राता हम करो. मैं अपने बच्चों को क्या जवाब दोंगा डाड़ी डाड़ी शाम को केक लेका राना बढ़ा साथे प्लीज डाड़ी प्लीज डाड़ी मेर ले शाम को स्ट्रॉबरी वाला केक लेके आना डाड़ी प्लीज मुझे बहुत अच्छा लगता है याड़ी शाम का राड़ी बहुत अच्छा लेके लेके राड़ी दोंगा झाल झाल साथ बजने वाले हैं, मैसेज आता ही होगा स्टला, तुमने लास्ट येर का मैसे सुना था? नहीं, मैं मिस्स कर गए थी लो, जोनी भी आ गया जोनी आओ ना, मैसेज आने वाला है मैं आन करती हूँ क्रिस्मस का संदेश क्या है? इसका सार तीन शब्दों में किया जा सकता है जो तीन वस्तुएं हैं पालना, क्रूस और मुकुट जब हम पहले क्रिस्मस का समरन करते हैं तो हमें याद आता है पालना क्योंकि दो हजार वर्ष पहले फिलिस्तीन की एक सर्द रात एक बालक जन्मा था उसका जन्मस्थान एक गोशाला थी तथा उसका पालना और कुछ नहीं वरंचर नी थी ये इसलिए के मरियम और यूसुफ गरीब थे और बैतलहम की किसी भी छोटी से छोटी सराय में जगए नहीं थी परन्तु उसका जन्मसाधारण नहीं था बाइबल बताती है कि उस पहली क्रिस्मस की रात में स्वर्ग दूत ने बैतलहम के बाहर चरवाहों से कहा मत डरो देखो मैं तुम्हें बड़े आनंद का सुसमाचार सुना रहा हूँ ये सब लोगों के लिए होगा लेकिन इसका अर्थ क्या है तो हजार साल पहले किसी बालक के जन्म लेने से हमारे संसार और जीवनों में आखर क्या फर्क पर सकता है हर युद्ध के दौरान छोटे बच्चे अपने घरों में रहते हैं जबके उनके पिता युद्ध के लिए चले जाते हैं और बहुत सी माताएं बच्चों के मन में पिता की याद ताजा रखने की पूरी कोशिश करती है दूसरे विश्व युद्ध के दौरान एक मा अपने छोटे से बेटे को प्रते दिन सोने के कमरे में ले जाकर उसे पिता की तस्वीर दिखाती थी जो युद्ध पर गए हुए थे एक दिन बच्चा अपने पिता की तस्वीर को बड़ी चाह से देखता रहा फिर वो अपनी मा से बोला मा, कितना अच्छा होता यदि पिता जी इस तस्वीर के फ्रेम से बाहर निकला थे सद्यों से लोग आस्मान की तरफ देखर यास लगाए हैं कि उस स्वर्गी फ्रेम में से परमेश्वर निकल कराएं अपनी पहचान कराएं और हम में मिल जाएं बाइबल बताती है कि परमेश्वर ने बैतलहम की उस साधारन सी गौशाला में ठीक ऐसा ही किया प्रभु येश्व मसी किसी साधारन बालक के समान नहीं थे ये चाहे हमें अजीब और समझ से परे लगे बाइबल के अनुसार कुवारी मा से जन्मा ये बालक मनुष्य की रूप में परमेश्वर था उसने जगत की सोच को बदल डाला क्या आप चकत हैं कि परमेश्वर को जान पाना संभव है आप जान सकते हैं पहले क्रिस्मस के उस पालने के कारण जान सकते हैं परमेश्वर ने मनुष्य रूप धारण किया प्रभु येशु के रूप में उन्होंने ऐसा क्यों किया? इसलिए कि वो हम से प्रेम करते हैं और चाहते हैं कि हम उन्हें व्यक्तिगत रूप से जाने इस क्रिस्मस के समय आप उन्हें जान सकते हैं उनकी ओर फिर कर विश्वास और भरोसे के साथ परन्तु हम क्रिस्मस को अलग नहीं कर सकते उस क्रूस से जिस पर प्रभु येशु मारे गए प्रभु येशु इस जगत के सबसे बड़े शिक्षक रहे हैं परन्तु उनके आने का प्राथमिक उद्देश परमेश्वर और मनुष्य का मेल कराना था उनके जन्म की घोशना करने वाले स्वर्गदूत ने कहा वो अपने लोगों का उनके पापों से उध्धार करेगा प्रभु येशु स्वैम अपनी मृत्यू के विशय में कहते हैं इस अंत के कारण मैंने जन्म लिया इसके वर्षों बाद प्रेरित पॉलुस ने लिखा मसी येशु पापियों के उध्धार के लिए संसार में आए जब आप समाचारों की सुर्कियां पढ़ते हैं या खबरों को सुनते हैं तो आप ये महसूस करते हैं कि मनुष्य जाती में कहीं कुछ गंभीर समस्या है घ्रिना, वासना, लोब, हिंसा, इर्ष्या और भ्रष्टाचार हजारों रूप में रोज हमारे सामने प्रकट हो जाते हैं मनुष्य एक विरोधा भास के समान है जहां एक तरफ वो प्रदर्शित कर सकता है भलाई, प्रेम, कृपा और करुणा वहीं दूसरी तरफ, उसके हृदे और दिमाग में हर प्रकार का विद्रोह, दुष्टता और पाप भरा पड़ा है आज के संसार की सबसे बड़ी समस्या राजनेतिक नहीं है, नहीं सामाजिक और आर्थिक है सबसे बड़ी समस्या है मनुष्य हृदे बाइबल के अनुसार मनुष्य जाती बीमारी से पीड़ी थे इस बीमारी ने जिसे बाइबल पाप कहती है, मनुष्य के जीवन और समाज के हर पहलू को प्रभावित किया है इस से भी बढ़कर इसने हमें उस परमेश्वर से दूर कर दिया, जिसने हमें स्रिजा और चाहा कि हम उसकी संगती में रहें चाहे हम क्रूस की उस मृत्यु को पूरी तरह न समझ पाए परन्तु ये परमेश्वर की इच्छा थी कि हम उसके पास वापस लोटाए मसीह द्वारा हमारे पापों की क्षमा संभव हो पाई हमें हमारे पापों की क्षमा मिल सकती है तथा परमेश्वर से हमारा मेल हो सकता है केवल उस क्रूस के कारण आप देख सकते हैं कि क्रूस और पुनरुथान मनुश्य की एक मात राशा है ये महत्वपूर्ण घटना जो 2000 वर्ष पहले हुई थी परमेश्वर हम सबसे कह रहे हैं मैं तुमसे प्रेम करता हूँ तुम्हें क्षमा करना चाहता हूँ तुम्हें पास लाना चाहता हूँ तुम्हें नया हृदय डालना चाहता हूँ तुम्हें शान्ती आनंद और भविश्य की आशा देता हूँ यही क्रिस्मस का शुब संदेश है क्रिस्मस का संदेश पालने के साथ ही समाप नहीं होता क्रूस के साथ भी नहीं होता ये तब तक समाप नहीं होगा जब तक कि हम मुकुट को न देख लें एक दिन मानव इतिहास का महिमा मै अंत होगा बाइबल के अनुसार मसीह का दोबारा आगमन होगा परमेश्वर के राज्जिकों अंतिम और निरनायक विजय दिलाने के लिए हाँ भविश्य के लिए आशा है क्योंकि इश्यू मसी राजाओं के राजा और प्रभूँ के प्रभू की तरह आएंगे न्यू यूर्क में स्थित्व संयुक्त राश्ट्र की मारत के उपर पत्थर की स्लेट पर एक पद अंकित है भविश्य के विशय में बाइबल की अशाया पुस्तक में से जो अभी तक पूरा नहीं हुआ लिखा है वो अपनी तलवारों को पीट कर हलका फाल और अपने भाले को हसिया बनाएंगे फिर कोई देश दूसरे के विरुधिना तलवार उठाएगा और नलोग भविश्य में युद्ध की विद्या सीखेंगे कितना सुखद विचार है ये विचार युद्ध से ठके हारे और हताश अंगिनत लोगों का स्वपन और आशा है इसे यशाय में पढ़कर आप जानेंगे कि इसमें उस समय का जिक्र है जब मसी पूरी पृत्वी पर राज करेगा ये वो समय है जिसकी प्रार्थना येशु ने अपने शिश्यों को स लिखाए तेरा राज्या आए तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे पृत्वी पर भी हो ये समय है समय का अंत वो समय जब वो बेतलहम की चर्नी में आए और कलवरी क्रूस पर मारे गए एक बार फिर महिमा और सामर्थ के साथ आएंगे इतिहास जैसा कि ह हम जानते हैं एक दिन समाप्त हो जाएगा परन्तु वो एक शण शानदार शुरुवात का भी होगा प्रेरित पत्रस ने लिखा है वो जो बेतलहम में आया था फिर आएगा और उसके साथ एक नया आकाश और प्रित्वी होगी जिसमें धार मिक्तावास करेगा ये सब मैंने पाप किया है मैं माफी चाहता हूझ इशू, मेरे पापों को माफ करतो, मैं तेरे शरण में हूँ, मैंने लालच करने का पाप किया, तो मेरे मन को अच्छे विचारों से भर दे, मेरे जीवन से अज्ञान के अंदकार को दूर करके, ज्ञान का प्रकाश भर दे, मुझे महाफ़ करते प्रभू मेरा जीवन जलेवए केक की तरह है जो उपर से दिखावे की क्रीम से ढखा होने के कारण अच्छा दिखता है पर अंदर से किसी काम करने प्रभू क्या अभी मेरे जीवन में आशा है क्या उमीद है प्रभू प्रभू थेंक यू प्रभू आपने मेरी प्रात्ना सुनी और कुबूल की थेंक यू प्रभू थेंक यू ताडी केक प्रभू ये जलाओवा केक लाकर मैंने बच्छों को दोगा दिया है प्रभू मगर मैं क्या करता मैं मजबूर ताओ बगल्टम्रं फिर ने किसे था नही एकंद अग्रावशम प typically बर शेति हम अप्रूं होगां थेंक प्रभी ज़िया कि मेरे गुना माय और कर दो आप नहीं। तब्छा लो प्रभू पाप के था ग्रभू पापक, वाज जॉनी क्या केक लिक है अपने बेकरी से, इस रिली वंडरफूल, कौम तॉमस तेक्यू बरभा, याच्यरेकाम ये विरेकल आप ये कर सकते हैं परभा मैं आज जान गया हूं कि मुझ जैसे पापी के लिए भी उमीद है आशा है, थेंक यू लौड, थेंक यू लौड, थेंक यू है, बरभा को are right है, पॉझ गरव उसियू है है। अपी क्रिस्टमस जॉनी, क्या भात? आज बहुँ खुछ नगर आ रहे है? क्या कर दूसरी लौट यनिल आई है? प्रभव येशिन ने मेरे पापकों को माफ कर दिया, मुझे नई जिंदगी दिय है, बोस अज़ की इस पवित्र सुभा के साथ ही, मेरे मन में एक नहीं सुभाई है। गयान का उजाला लेकर, खुष्यों का ज्हुंका लेकर, अब मेरे मन में कोई लालश नहीं, बस है तो सिर्फ पीस है, शांती है। क्योंकि परभू यश ने मज़े मज़े और मझे चोलिया आद बहुत खुश्म भाइस यगी खुशी बातने के लिए मैं आया था थाग्यू जॉन्य जब मन में सवेरा आता है तो जीवन में भी सवेरा आता है अगर उस एश्यू ने तुझे माफ कर दिया है तो मैं भी तुझे माफ कर सकता हूँ अफर और अल I am also his follower यह लग आशा की पुष्ट तक The Book of Hope यह तुमें सही मार्क दिखाएगी सही राष्टा बताएगी इसे पढ़कर तुम जिन्दगी का टुट समसकोगी जिन्दगी की सचाई तुमें मालू हो जाएगी तुम्हारे मन में जो भी इंदकार है तुम दूर हो जाएगा और तुम खुद ब खुद प्रभू के चरनों में चरने जाओगी और हाँ जानी कल से तुम काम परा रहे हो तेंक यू सार याँ प्रेज द लौ देखा आपने किस तरह जानी बेकर के जीवन बडल गया और उसके पाफ च्छमा हो गया आप का भी जीवन पर भूई इश्यमसी बदल सकते अगर आपके हदे को भी इस किसमस के संदेशने चुआ है तो आप मेरे साथ साथ इस पच्छाताब की प्यार्थना को दोर आईए प्रभू मैं इसी च्छन अपने पापों की च्छमा मांगता हूँ और अपने हिर्दे के दोर आपके लिए खोलता हूँ मैं आपको अपने प्रभू और उद्धार करता स्विकार करता हूँ इस किसमस मेरे हिर्दे में जन लीजी और मेरे प्यार्थना को कबूल कीजी क्योंकि ये प्यार्थना मैं प्रभू ईश्यमस्य के नाम से कर रहा हूँ आमीन दोस्तों इस किसमस के शुबाउसर पर हम आपके एक मुफ्त उपाहर देना चाहते हैं आशा की पुस्तक ये पुस्तक कई भाषावों के लोग है हमें आज ही लिखिए हमारा पता है My Hope India Post Box Number 52 सकेदरबाद 5 सुन्य शुन्य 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 तीन आंदर प्रदेश भारत परमेश्वर आपको आशिश दे किसमस की बहुत बहुत शुब कामना है प्रभु किस्तुती हूँ